दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने गुरुवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ऐलान किया कि राजधानी को जल्द ही स्टार्टअप हब बनाने की ओर काम किया जाएगा। उन्होंने जानकारी देते हुए ये भी बताया कि दिल्ली कैबिनेट ने दिल्ली स्टार्टअप नीति पारित कर दी है, जिसके तहत दिल्ली की केजरीवाल सरकार स्टार्टअप के लिए मदद करेगी। वहीं उन्होंने लेटरल और ब्याज मुक्त लोन भी दिया जाएगा, ये भी कहा, और इसके साथ ही स्टार्टअप्स को मुफ्त कानूनी और वित्तीय सलाह भी दी जाएगी।
अंदर हमने बिजनेस का माहौल क्रिएट करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए हैं। इस बार का तो पूरा बजट ही एक तरह से दिल्ली में बिजनेस का माहौल क्रिएट करने के लिए, नई ऊर्जा पैदा करने के लिए दिल्ली के बजट में बहुत सारे प्रावधान किए गए। कई सारे मार्केट्स को डेवलप किया जा रहा है, कई सारे दिल्ली बाज़ार बनाया जा रहा है, दिल्ली शॉपिंग फेस्टिवल बनाया जाएगा। उसी तरह से दिल्ली के स्कूलों के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप क्लासेस चालू की जा रही हैं। नौवीं से बारहवीं क्लास के बच्चों को बिज़नेस करना सिखाया जा रहा है। उन्हें छोटा सा सीड कैपिटल दिया जाता है जिससे वो बिज़नेस करते हैं। बिज़नेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम किया जा रहा है और ढेरों बच्चे जो हैं वो अलग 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 छोटे छोटे बिज़नेस करना चालू कर रहे हैं। यही बिज़नेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम, यही एंटरप्रेन्योरशिप क्लासेस अब कॉलेजेस के अंदर भी शुरू की जाएंगी और कॉलेजेस के अंदर भी बच्चों को डिग्री लेने के बाद नौकरी ढूंढने के बजाय अपना बिज़नेस करने के लिए उन्हें तैयार किया जाएगा, मानसिक तौर पे तैयार किया जाएगा और कॉलेज में पढ़ते पढ़ते भी वो इस दिशा के अंदर अपने छोटे छोटे बिज़नेस आइडियाज़ को तैयार करना शुरू करेंगे। दिल्ली स्टार्टअप पॉलिसी ये जो हमने बनाई है, ये दुनिया भर की जो स्टार्टअप पॉलिसीज़ है उन सब को इकट्ठा करके उनके जितने भी अच्छे पॉइंट्स थे वो सारे अच्छे पॉइंट्स इसके अंदर हमने डाले हैं कि अगर दिल्ली के रहने वाले युवा दिल्ली के अंदर कोई बिज़नेस चालू करना चाहते हैं तो उनको दिल्ली सरकार पूरी तरह से मदद करेगी, हैंड होल्डिंग करेगी, उनको पैसे से भी मदद करेगी और पैसे के अलावा भी कई तरह से मदद करेगी। पैसे से मदद करने में कई सारे चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए वो किराए पे कोई जगह लेते हैं तो उसका आधा किराया तक दिल्ली सरकार दे सकती है, उसको आ, उसके किराए में मदद कर सकती है। जो वो तनख्वाहें देगा अपने एम्प्लॉयज़ को, उन तनख्वाहों के अंदर कुछ कुछ पोर्शन तो। और जो बच्चे कॉलेज में पढ़ रहे हैं, दिल्ली सरकार के कॉलेज में कोई बच्चा पढ़ रहा है और वो कोई स्टार्टअप करना चाहता है और पढ़ते पढ़ते उसने कोई प्रोडक्ट बनाया, तो सरकार उसको अपनी पढ़ाई में दो साल तक की छुट्टी भी देने के लिए तैयार है। वो अगर पेटेंट के लिए, ट्रेडमार्क के लिए, कॉपीराइट के लिए अप्लाई करता है तो जो उसकी फ़ीस लगती है वो वापस कर सकते हैं। उसके जो इंटरनेट चार्जेस आते हैं उसके अंदर दिल्ली सरकार मदद कर सकती है।
अगर कोई भी दिल्ली सरकार के स्टार्टअप में पॉलिसी में रजिस्टर करना चाहता है, वो इस टास्क फोर्स को अप्लाई करेगा और ये टास्क फोर्स जो है फिर डिसाइड करेगी कि हमें इन्हें रजिस्टर करना है कि नहीं करना। तो मुझे लगता है कि इस स्टार्टअप पॉलिसी के बाद एक बहुत बड़े स्तर के ऊपर दिल्ली में स्टार्टअप्स का बूम आएगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में हमारे अपने दिल्ली से युवा जो हैं वो यूनिकॉर्न बनाएंगे, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां यहाँ से निकलेगी।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।